EPFO के पाँच करोड़ सब्सक्राइबर के लिए राहत की खबर, अब मिलेगा एक लाख रुपए का ज्यादा फायदा। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगता है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वो फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।
EPFO पाँच करोड़ सब्सक्राइबर के लिए राहत की खबर, अब मिलेगा एक लाख रुपए ज्यादा क्लेम। कोरोना महामारी के बीच श्रम मंत्रालय ने EPFO खाताधारकों के लिए बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने डेथ इंश्योरेंस बेनिफिट की रकम को बढ़ाने का फैसला किया है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DK2 NEWS में। नई दिल्ली, कोरोना महामारी के बीच श्रम मंत्रालय ने EPFO खाताधारकों के लिए बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने डेथ इंश्योरेंस बेनिफिट की रकम को बढ़ाने का फैसला लिया है। इसका फायदा EPFO के कम से कम 50 मिलियन यानी 5 करोड़ सब्सक्राइबर को मिलेगा। अब किसी खातेदारक की मौत पर कम से कम बीमा राशि को बढ़ाकर 2.5 लाख रुपए और अधिकतम धनराशि को बढ़ाकर 7 लाख रुपए कर दिया गया है। इसके पहले यह रकम 2 लाख रुपए और 6 लाख रुपए तक मिलती थी। श्रम मंत्रालय की यह आदेश employ deposit linked insurance EDLI से संबंधित है। अगर किसी सब्सक्राइबर की मौत हो जाती है तो उसके परिवार को इंश्योरेंस का लाभ मिलता है। वैसे EDLI employees deposit linked insurance scheme के लाभार्थियों की संख्या epf सब्सक्राइबर के बराबर नहीं है। ईडीएलआई के तहत 2 मिलियन सब्सक्राइबर ही है। बता दें कि ईडीएलआई सब्सक्राइबर epf सब्सक्राइबर होता है, इसलिए दोनों ही संख्या में काफी फर्क है। लेकिन हर epf सब्सक्राइबर को ईडीएलआई सब्सक्राइबर नहीं होता है। काफी अहम होती है PF की रकम। नौकरी पेशा लोगों के लिए प्रोविडेंट फंड PF की रकम काफी अहम होती है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के तहत आने वाले कर्मचारियों को PF खाते पर ब्याज समेत कई सुविधाएं मिलती है। इन्हीं में से एक सुविधा बीमा की है। अगर इसके मुताबिक अगर EPFO के एक एक्टिव कर्मचारी की सेवा के दौरान मौत हो जाती है तो उसके नॉमिनी को बीमा की रकम एक मुश्त पेमेंट किया जाता है। EPFO के सदस्य खुद इस योजना से जुड़ सकते हैं और बीमा के लिए कर्मचारी को कोई रकम नहीं देनी होती है। कर्मचारी के बदले कंपनी प्रीमियम जमा करती है या इसके लिए शर्तें भी है। हालांकि इसके लिए शर्तें भी है। इसके मुताबिक बीमा कानूनी उत्तराधिकारी द्वारा दावे के मामले में उत्तराधिकार प्रमाण पत्र देना जरूरी है। इसके मुताबिक बीमा की रकम लेने के लिए दावेदार के सदस्य का मृत्यु प्रमाण पत्र देना होगा। इसी तरह बीमा की रकम की गणना मृत EPFO कर्मचारी की आखिरी 12 महीने की सैलरी के आधार पर किया जाता है। इसके तहत पिछले एक साल में जो बेसिक सैलरी के डीए होगा उसकी 30 गुना ज्यादा क्लेम मिलेगा, जो अधिकतम 7 लाख रुपए तक होगा। अगर आपने एक साल के अंदर संस्थान बदले दिया है तो इस स्थिति में क्लेम नहीं मिलेगा। 12 लाख करोड़ से ज्यादा का प्रबंधन। EPFO के रिटायरमेंट सेविंग के 12 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा फंड का प्रबंधन करता है। 15 मार्च को वित्त मंत्रालय ने निवेश पैटर्न में बदलाव किया था।
हालांकि बदलाव सिर्फ गैर सरकारी भविष्य निधि के लिए है जो अपने कामगारों की रिटायरमेंट या बचत का प्रबंधन इन हाउस करते हैं। दरअसल PF के तहत जो भी रकम EPFO को मिलती है उसे जगह जगह पर निवेश किया जाता है। इस निवेश पर जो फायदा मिलता है उसमें से आपको 8.5 परसेंट सालाना ब्याज आपको PF पर सरकार देती है। uan नंबर के बिना PF बैलेंस चेक करने के लिए यह प्रोसेस फॉलो करें। सबसे पहले आपको EPFO की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसकी आधिकारिक वेबसाइट है H T T P S E P F India dot government dot in. अब आपको अपना PF बैलेंस जानने के लिए यहाँ क्लिक के बटन पर क्लिक करना होगा। अब आपको एक नया पृष्ठ खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ आपको E P F O service in dot in E P F O पर जाना होगा। वहाँ आपको अपना राज्य epf कार्यालय स्थापना कोड, PF खाता संख्या और अन्य विवरण दर्ज करने होंगे और आपको पावती बटन और मैं सहमत हूँ के बटन पर क्लिक करना होगा। आपका PF या epf बैलेंस आपके कंप्यूटर या मॉनिटर या सेल फोन मॉनिटर पर प्रदर्शित हो जाएगा। uan नंबर के साथ PF बैलेंस चेक करें। हालांकि अगर आप EPFO के ग्राहक के पास uan नंबर है तो आप एसएमएस या मिस कॉल के जरिए PF बैलेंस चेक कर सकते हैं। एसएमएस के जरिए PF बैलेंस चेक किसी पंजीकृत मोबाइल नंबर से सतहत्तर अड़तीस उनतीस अट्ठानवे निन्यानवे एसएमएस भेजा जा सकता है। इस प्रारूप में F E P F O H O U N है। EPFO प्रेषक के PF बैलेंस के साथ एसएमएस का जवाब देगा। एक EPFO ग्राहक किसी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से या जीरो ग्यारह दो सौ उनतीस जीरो चौदह से छः पर मिस कॉल देकर किसी भी PF या epf बैलेंस प्राप्त कर सकते हैं।
अगर आप हमारे द्वारा ऐसी लेटेस्ट वीडियो और पाना चाहते हैं तो हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप हमारे और लेटेस्ट वीडियो के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।